Hello gamers, welcome back to Immortal Gaming. तो आज हम फिर से भाई pvp का एक और नया episode लेके आ गए और इस episode में हम काफ़ी कुछ करने वाले हैं। इस episode में हम बेसिकली भाई रेड करने वाले हैं। अगर आपको नहीं पता तो वैसे आपको पता ही कैसे होगा क्योंकि भाई मैंने बताया ही नहीं था। तो अभी भाई मैं हंटर क्यों कर रहा हूँ क्योंकि भाई मुझे अभी के लिए सूदिंग बाम चाहिए और वैसे भाई मेरे पास कुछ और नहीं था करने के लिए और मुझे नहीं पता भाई इस बंदों ने किधर अपना बेस बना के रखा है क्योंकि भाई मैं किधर भी स्पॉन नहीं हुआ, मीन्स मुझे स्पॉन होना पड़ा। तो भाई मैंने सोचा हंटर क्यों करते हैं, तब तक I think so भाई ये बंदे आ जाएंगे और इसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं क्योंकि भाई मेरे पास और कुछ काम नहीं है करने के लिए। तो अभी जल्दी से भाई हंटर क्यों कर लेते हैं, इसको ट्रिब्यूट करते हैं और I think so soothing balm मिल जाना चाहिए। अगर नहीं मिला तो फिर से हम आएंगे, फिर से करेंगे, कुछ और तो नहीं है भाई मेरे पास। ओके अर्थोप्लोरा जल्दी से भाई इधर घुस जाते हैं, उसके बाद भाई मर लेंगे। ओके बच गए, वरना भाई अर्थोप्लोरा पहले ही मार देता और मुझे बिना बात का मरना नहीं है। और इसको आर्टिफैक्ट को मीन्स ग्रैब करने के बाद इजीली मर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो अभी जल्दी से पहले तो मर जाता है क्योंकि कैजुअल सर्वर है, अगर आपको नहीं पता तो। ओके तो भाई मैं गलती से फिर से भाई हंटर के वाले आइलैंड पे ही स्पॉन हुआ हूँ। तो भाई मुझे इधर से भाई ग्रीन ओब्लिक पे जाना पड़ेगा मजबूरन, वरना भाई मैं अगर रेड ओब्लिक पे स्पॉन होता तो भाई मेरे लिए काफ़ी बढ़िया चीज़ होती क्योंकि भाई मुझे ऑलरेडी उधर डायरेक्ट ही ट्रिब्यूट करने जाना पड़ता, ज़्यादा दूर भी नहीं जाना पड़ता। अब भी भाई मुझे काफ़ी सारा डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा और उसके बाद देखना पड़ेगा मुझे क्या मिलेगा। वैसे इसका लेवल कितना, अबे टट्टी साला हट भाई इधर से। तो भाई मुझे अभी इसको ट्रिब्यूट करना है, तो जल्दी से भाई ग्रीन ओब्लिक पे चलते हैं और देखते हैं, I think so soothing balm मिल जाएगा, वरना भाई दूसरी बार करेंगे, अभी देखते हैं। तो अभी भाई मैं इधर आ गया हूँ और अभी देखते हैं भाई कितनी मेहरबान है अपनी किस्मत और कितना ark मेहरबान है अपने पे। वैसे मुझे नहीं लग रहा ज़्यादा मेहरबान होगा, देख लेते हैं। ओके सूदिंग बाम मिल गया, भैंस की भाई काफ़ी ज़्यादा मेहरबान है वैसे मेरे पे। और पिकेक्स का ब्लू प्रिंट मिला जो काफ़ी बढ़िया है। तो भाई मैं एस एन वाली पिकेक्स इजीली क्राफ्ट कर लूँगा। और I think so भाई इसने बेस बनाया होगा क्योंकि भाई मुझे मैप पे दो ही जगह बेड दिखाई दे रहा है और उधर भाई मैं स्पॉन नहीं हो सकता, क्यों नहीं मुझे नहीं पता। तो अभी जल्दी से भाई चलते हैं और भाई मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ बढ़िया सी, जो भाई मुझे इधर मिला था जब भी भाई मैं इसको ट्रिब्यूट करने जा रहा था ना तब भी। तो भाई मुझे इधर यूनिकॉर्न मिला है जो भाई काफ़ी बढ़िया चीज़ है। और अगर आपको नहीं पता तो यूनिकॉर्न भाई काफ़ी रेयरली मिलता है, जो भाई मुझे मारना पड़ेगा क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता कोई और इसको टेम कर ले और मुझे नहीं पता भाई इसको टेम करने के बाद क्या होता है। वैसे भाई मैं इसको टेम तो नहीं कर सकता, मेरे पास और कैरेक्ट नहीं है ना इसलिए, और मैं नहीं चाहता कोई और टेम करे। और मैंने कभी भी यूनिकॉर्न को टेम नहीं किया। वैसे मैंने फाइव या सिक्स बार मारा है, बट pvp में ही मारा है क्योंकि भाई मुझे सोलो में तो कभी भी नहीं मिला, इसलिए भाई मैंने इसको टेम भी नहीं किया। और मुझे नहीं पता pvp में इतने ज़्यादा स्पॉन क्यों होता है, बट जो भी है अभी जल्दी से भाई आइस बायो में चलते हैं क्योंकि भाई मुझे उधर अपने लिए अर्जेंटिव इसको टेम करना है अभी। तो अगर वो बंदे आ गए तो उसको लेके हम किधर ना किधर रेड करने की कोशिश करेंगे। वैसे तेरा लेवल ओके फोर्टी टट्टी साला। तो अभी जल्दी से भाई आइस बायो में चलते हैं, अपने लिए टॉक्सिक एंड टेरो क्राफ्ट करते हैं, उसके बाद अर्जेंटिविस देखते हैं।
तो भाई मैं इधर आ गया हूँ और भाई उसमें से एक बंदा ऑनलाइन आ गया है और अपने पास जो टॉक्सिकेंट एरो थे, मीन्स टॉक्सिकेंट एरो तो नहीं बट अपने पास जो ऑर्गेनिक पॉलीमर था वो लेके भाई किधर तो चला गया है, पता नहीं किधर गया। और इधर भाई 200 लेवल का हाई लेवल का अर्जेंटेविस है, वो भी किधर ओके रहा, आई थिंक सो यही वाला है, देख लेते हैं, आई थिंक सो यही ओके यही रहा। और मेरे पे एग्रो हो गया बट मेरे पास कुछ भी नहीं है क्योंकि वो बंदा भाई मेरे से ऑर्गेनिक पॉलीमर लेके गया बायोटॉक्सिन फार्म करने को। बट अभी देखते हैं भाई कितनी देर में आता है क्योंकि भाई मुझे नहीं पता। ओके आ गया भाई, जल्दी से आ गया भाई। इसके बाद टॉक्सिक एरो आई थिंक सो भाई इसमें हो गए तो देख लेते हैं। ओके इसमें नहीं हो और इसमें भाई क्या ही बोलूँ भाई, इतनी बड़ी सूदिंग बम कैसे भाई तेरे पास। जो भी है इसको भाई बाद में पूछ लेते हैं, पहले भाई आर्जेंटेविस को टेम करने की कोशिश करते हैं क्योंकि भाई इसने ऑलरेडी स्टेगो मार रखा है और इसको पता है शॉर्ट वे जिससे भाई जल्दी से भाई आर्जेंटेविस टेम हो जाता है, तो इसको आई थिंक सो करने देते हैं, वरना भाई हम इंटरफियर करेंगे तो भाई आर्जेंटेविस पे अपने पे एग्रो होगा और स्टेगो को हार्वेस्ट नहीं करेगा। वैसे ये बंदा क्या कर रहा है मुझे नहीं पता भाई। ओके बंदा टॉक्सिक एरो तो भाई मार रहा है आर्जेंटेविस को और आई थिंक सो दो तीन तो इसने ऑलरेडी मिस कर दिया है। वैसे ये बंदा भाई स्टेगो पे एग्रो क्यों नहीं हो रहा? ओके एयर भाई क्या ही मिस कर रहा है भाई, दो एरो तो भाई मेरे सामने ऑलरेडी मिस कर दिए। ओके लग रहा है नहीं लग रहा है मुझे नहीं पता भाई ये बंदा क्या कर रहा है। जो भी है अपने पास बेड है और काफ़ी सारे रिसोर्स है तो भाई इसको भाई मैं गंवाना नहीं चाहता, इसलिए भाई मैं मरना नहीं चाहता अभी के लिए। अगर मर जाऊंगा तो भाई इधर बेड लगा दिया इसलिए। तो भाई ये बंदा भाई इसको अनकॉन्शियस करने की कोशिश कर रहा है और गलती से भाई इसका टोरपर लेवल ज़्यादा हो गया तो भाई अपना जो आर्जेंटेविस है वो डिसएग्रो हो गया है। तो भाई ये बंदा आई थिंक सो इसको अनकॉन्शियस कर देगा, उसके बाद प्राइम मीट खिला देगा जब भी फूड लेवल कम हो जाएगा तभी, क्योंकि देख लो भाई आर्जेंटेविस ऑलरेडी भाई दूसरी साइड भाग रहा है। तो ये बंदा भाई वो जो शॉर्टकट वे है जिधर से भाई हम एक मिनट में आर्जेंटेविस को pvp में भी अनकॉन्शियस करके टेम कर सकते हैं, वो काम नहीं आएगा इधर। तो अभी भाई मेरे पास कुछ और नहीं है तो भाई मैं इधर सूदिंग बम ट्रांसफ़र कर देता हूँ। और जो हमारा दूसरा टेरानाडोन है जिसको हमने लास्ट में, ओ भाई भाई इसके पास 2000 भाई cementing pest भी थे। जो भी भाई मैं इधर अपना जो आर्जेंटेविस इसको भी खा लेते हैं क्योंकि भाई मुझे अभी अपना टेरानाडोन है उसको टेलीपोर्ट करना है। और काफ़ी बढ़िया एटमोसफियर लगता है भाई, रंग बिरंगी, क्या ही बोलूँ भाई, कलरफुल लगता है, मज़ा आ जाता है भाई पूरा इसको खाने के बाद। तो भाई इधर अपने लिए भाई एक और बेड बनाना पड़ेगा, जो क्या बोलते हैं अपना बड़ा वाला बेड है ना वो बनाना पड़ेगा, स्लीपिंग बैग से काम नहीं चलेगा। और इसको भाई मैंने टेलीपोर्ट करने के लिए रख दिया है और आई थिंक सो तब तक वो बंदा आ जाएगा, क्योंकि भाई उसने भाई आइस बायो में ग्लिच करा के रखा है बोट को, इसलिए तो भाई मैं स्पॉन नहीं हो पा रहा।
अभी फाइनली भाई ये बंदा आ गया और इसने भाई ग्लिच हटा दिया और अभी हमारे पास सेवन थाउजेंड, अबे सेवन हंड्रेड, सेवन थाउजेंड क्या है, सेवन हंड्रेड हमारे पास, अ, क्या बोलते हैं मेटल इंगट थे। और भाई मैं जल्दी से ये सब लर्न कर लेता हूँ, क्योंकि भाई जो हमारा दूसरा टीममेट है उसने ऑलरेडी भाई रेड के लिए पोजीशन देख रखी है, जिधर भाई हम रेड कर सकते हैं, मीन्स बेस देख रखा है और उधर उसने बेड भी लगा दिया है। तो काफ़ी बड़ी चीज़ है और काफ़ी जल्दी रेड भी हो जाएगी आई थिंक सो। इन सबको पहले लर्न कर लेते हैं। हमें भाई अभी अपने लिए रॉकेट लॉन्चर ही क्राफ्ट करना पड़ेगा, जिसमें से आई थिंक सो हमारे पास cementing pest है और क्रिस्टल भी थे, मैंने देखा था, मेटल भी है। अभी भाई मुझे और ऑर्गेनिक पॉलीमर चाहिए और उसके अलावा जो चाहिए वो गन पाउडर चाहिए, जो आई थिंक सो इसमें किधर ना किधर तो होगा। मैं देख लेता हूँ जल्दी से सब कुछ, क्योंकि मुझे पता है इसके पास सब कुछ होगा। ओके, इसमें भी 300 मीन्स 400 cementing pest है। और इसमें क्या है? ओके, इसमें स्पाइक पाउडर, स्पार्क पाउडर है। स्पाइक पाउडर क्या होता है? स्पार्क पाउडर अबे नहीं चलाना था भाई, क्या ही बोलूँ। जो भी है भाई अभी स्पार्क पाउडर है तो भाई जल्दी से। ओके, इधर कुछ ना कुछ तो क्राफ्ट हो रहा है, वो देखना पड़ेगा। Okay, already gun powder craft हो रहा है, तो भाई सबसे बढ़िया चीज़ है भाई, ये बंदे काफ़ी बढ़िया प्रोग्रेस कर रहे हैं जल्दी से, तो हम भी भाई प्रोग्रेस कर रहे हैं। और अपने पास आई थिंक सो भाई थोड़ा सा ऑयल क्राफ्ट मीन्स फार्म कर लेना चाहिए, क्योंकि इधर ऑयल है तो भाई फार्म कर लेते हैं, वरना भाई मुझे नहीं पता इधर कब तक रहेंगे और कब तक अपना raft सेफ रहेगा। तो जितना हो सके उतना भाई आज के आज ही रेड करने वाले हैं, वरना मुझे नहीं पता भाई कितनी और देर तक। अबे क्या हो रहा है भाई, क्या लेग हो रहा है भाई, इधर इधर टेलीपोर्ट हो रहा है थोड़ा थोड़ा। और ऑलरेडी भाई इसने एक और रॉकेट लॉन्चर बना लिया, काफ़ी बढ़िया चीज़ है भाई, ये बंदे काफ़ी बढ़िया चीज़ कर रहे हैं। और अपने लिए थोड़ा सा भाई मेटल ले लेते हैं इसमें से, कि भाई पहले तो था इसमें मेटल, बट इसने आई थिंक सो ट्रांसफ़र कर दिया है। तो अपने लिए जो एसेंडेंट वाली पिकेक्स है वो क्राफ्ट कर लेते हैं, जो भाई मुझे हंटर के उसे मिला था। और उसके बाद जो अपना ब्लू प्रिंट्स है उसको भाई अपने इन्वेंट्री में ट्रांसफ़र कर देते हैं, क्योंकि भाई किधर अगर रेड हुआ तो भाई अपने पास रहे इसलिए। और ओके, इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं इधर। और अपने लिए I think so flak armour भी बना लेते हैं, क्योंकि रेड करने जाने वाला हूँ तो फ्लेक आर्मर की तो ज़रूरत पड़ेगी। और एचेट को भी क्राफ्ट कर लेते हैं। उसके बाद मुझे ऑर्गेनिक पॉलीमर फार्म करने के लिए जाना पड़ेगा, क्योंकि ये बंदा I think so organic polymer he farm कर रहा है और हमें ऑर्गेनिक पॉलीमर ही चाहिए अभी के लिए। और अगर मेटल चाहिए तो वो भी हम फार्म कर लेंगे बाद में, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा मेटल नहीं बचे अभी के लिए। तो इसको पहले फार्म कर लेते हैं ऑर्गेनिक पॉलीमर को, उसके बाद बाकी कुछ देखेंगे, क्योंकि मुझे नहीं पता और क्या-क्या चाहिए होगा और कितनी टेरेट है वो सब नहीं पता, तो वो भी मैं देखने जाने वाला हूँ पहले तो।
तो इसको हार्वेस्ट कर लेते हैं और उसको बता देते हैं। आई थिंक सो उसके पास डंडा है। ओके उसके पास भी डंडा नहीं है तो भाई मैं ही हार्वेस्ट कर लेता हूँ इसको। और मुझे नहीं पता वो बंदा किधर गया है, बट जो भी है भाई मैं हार्वेस्ट करके डाल दूंगा अपनी जो फैब्रिकेटर है उसमें। और अपने लिए जल्दी से भाई वो रॉकेट लॉन्चर की एमओ बना लेते हैं, क्योंकि आई थिंक सो भाई इसने ऑलरेडी दो या तीन रॉकेट लॉन्चर तो क्राफ्ट कर लिए है। वैसे भाई मुझे नहीं पता है और कितनी टेरेट होगी उसके पास, तो भाई मुझे लग रहा है अपने को भाई वो स्काईलॉर्ड के वो फार्म करने जाना पड़ेगा, अपने लिए एसेंडेड आर्मर का इंतजाम करना पड़ेगा। बट देखते हैं अगर भाई मैं जल्दी से भाई देख के अबे ark में अबे ये क्या है बोनस, ओके देख लेते हैं भाई। अबे भाई ये भाई फ्री मिल रही है, व्हाट the heck भाई सच में फ्री मिल रही है क्या? ओके एक ही बार मिल रही है, मुझे लगा दो तीन और बार मिलेगा, क्योंकि भाई जो अपना बंदा है उसके पास थे ये काफ़ी सारे। ओके इसने ऑलरेडी तीन रॉकेट लॉन्चर बना लिए और दो एमओ बना लिए, और बाकी कुछ फ्री है क्या? अगर हो तो भाई बता दियो जल्दी से। ओके मुझे नहीं लग रहा भाई बाकी कुछ फ्री होगा। तो अभी जल्दी से भाई अपने लिए जो ऑर्गेनिक पॉलीमर है वो फार्म कर लेते हैं। और मुझे लग रहा है भाई मेटल चाहिए होगा अभी के लिए, क्योंकि हमारे पास मेटल रॉ मेटल ही नहीं बचा है, तो भाई मेटल इंगट तो किधर से बनेंगे। तो अभी जल्दी से भाई मैं मेटल फार्म करने के लिए जाता हूँ। ओके तो अभी भाई मैं अपने टेरानाडोन से मेटल फार्म करने के लिए जा रहा हूँ। और अपने लिए भाई मैंने अपने फ्लैक आर्मर भी बना लिया है, क्योंकि भाई मैं जल्दी से भाई रेड करने जाने वाला हूँ। और उसने बता दिया भाई एक ही टेरेट है, तो भाई इजीली हम रेड कर लेंगे। वैसे टेरेट किधर है वो भी देखना पड़ेगा, और इसका वेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ रखा है भाई पहले से। तो भाई मेटल अबे ओ नो भाई क्रिएचर वाला वो गिर गया इम्प्लांट वाला, तो भाई मुझे वो लेके आना चाहिए आई थिंक सो। वैसे भाई ट्वेंटी फोर आवर में भाई वापस आ जाता है जो हम रिक्वेस्ट करते हैं उसके बाद, बट कोई नहीं चलो भाई मैं लेके आता हूँ, क्योंकि भाई इतनी देर कौन वेट करेगा। अगर ये मर गया तो भाई क्या ही करूँगा मैं इसका। तो जल्दी से ओके इधर ही है आई थिंक सो, ज़्यादा दूर नहीं है, तो भाई इसको जल्दी से ग्रैब कर लेते हैं और मेटल फार्म करने के लिए चलते हैं। ओके ये रहा भाई, इसको जल्दी से अब ओके हो गया फाइनली। तो अभी जल्दी से भाई मेटल फार्म कर लेते हैं, क्योंकि मुझे नहीं पता metal raw means raw metal कितने फार्म कर सकते हैं एक बारी में। वैसे फार्म तो ज़्यादा कर सकते हैं, बट एक बारी में कितने ट्रांसफ़र हो सकते हैं अपने टेरानाडोन से वो देखना पड़ेगा। वैसे भाई मैं इधर अपनी raft लेके आ सकता था, बट मैं भाई ज़्यादा नज़दीक लेके नहीं जाना चाहता, क्योंकि अगर इधर कोई भी बंदा ऑनलाइन होगा, मीन्स ऑलरेडी भाई सर्वर पे काफ़ी ज़्यादा बंदे खेल रहे हैं, अगर कोई भी बंदा इधर उधर घूम रहा होगा तो भाई अपनी raft पे रेड कर सकता है, और हमारे रेड करने से पहले ही अपनी raft रेड हो जाएगी। इसलिए भाई मैं कोई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहता। तो अभी अबे नहीं यार कोई नहीं, चलो भाई अभी जल्दी से अपनी raft पे चलते हैं। और अबे किधर से चढ़ पाऊँ? ओके इधर से चढ़ पाऊँ।
भाई क्या ही बोलूँ, डरा दिया था। वैसे भाई इधर डाल देते हैं क्योंकि भाई पहले से ही भाई मैं हमने वुड फार्म करके रखा था इसमें इसलिए, और बाकी और थोड़ा सा मेटल फार्म करके आते हैं, उसके बाद रेड करने के लिए जाएंगे हम लोग। तो भाई हमने सब तैयारी कर ली है और हम भाई वोल्केनो माउंटेन पे स्पॉन हुए हैं जिधर हमें रेड करना है। और भाई वो बोल रहा है कि भाई आज के आज ही वीडियो डाल देना, बट आज नहीं आने वाला ये वीडियो। मीन्स तब भी भाई जब भी खेल रहा था तब भी वीडियो नहीं आने वाला था, क्योंकि भाई काफ़ी दिनों पहले की ये फुटेज है जो अभी भाई मैं पोस्ट कर रहा हूँ। तो भाई अभी इधर रेड करने के लिए आए हैं वोल्केनो माउंटेन पे, और वो दो बंदे क्या कर रहे हैं मुझे नहीं पता। अभी भाई मेरे पास एक क्या बोलते हैं रॉकेट लॉन्चर है और मेरे पास तीन एमओ है, जो आई थिंक सो काफ़ी होगा एक टेरेट को गिराने के लिए। अबे नहीं यार, मुझे लगा था और कुछ नहीं होगा, बट जो भी है इसके दोनों के पास फाइव फाइव एमओ है। तो भाई मैं देख भी लेता हूँ किधर टेरेट है, क्योंकि भाई मुझे बिल्कुल ही नहीं पता, इसलिए भाई मैं हाइट का आर्मर पहनने वाला हूँ पहले तो। और उसके बाद देखते हैं अगर कुछ और चाहिए होगा तो देख लेंगे। इसको स्पाइक वॉल को तो भाई मैंने डिस्ट्रॉय कर दिया। अगर ओके इधर तो टेरेट नहीं है तो जल्दी से चाल लेते हैं, निकल लेते हैं इधर से और देखते हैं। आई थिंक सो भाई एक ही टेरेट है तो उसने भाई माउंटेन पे ही किधर लगाया होगा, मीन्स उसके बेस के नज़दीक ही लगाया होगा। उसके अलावा तो ओके हो रहा टेरेट। ओके टेरेट तो दिख गया, इसमें भाई देखना पड़ेगा ज़्यादा कुछ है या नहीं है, तो मैं इसको कंफर्म कर लेता हूँ एक ही टेरेट है क्या, क्योंकि मुझे नहीं पता कितना आ, और टेरेट इसने लगा दिया होगा जब भी हम ऑफलाइन हुए हो गए तब भी, क्योंकि भाई थोड़ी देर पहले भाई हम ऑफलाइन गए थे सबके सब, और उसके बाद हम थोड़ी देर के बाद ऑनलाइन आए हैं। तो आई थिंक सो भाई इसने टेरेट और लगा दिया होगा, तो भाई मैं देख ही रहा हूँ। भाई एक तो भाई पीसी की तरह भाई इसमें ग्लिच नहीं होता, वरना भाई सब कुछ पता लग जाता, बट जो भी है ओके। तो अभी भाई मैं जा रहा हूँ, जल्दी से भाई स्पीड रन करके इधर निकल लेते हैं आई थिंक सो। ओके इसने टेरेट ने भाई क्या बोलते हैं वो नहीं किया, शूट नहीं किया, तो अभी जल्दी से भाई इसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, क्योंकि वो बंदे क्या कर रहे हैं मुझे नहीं पता बिल्कुल ही। वो बंदे बार बार मरे ही जा रहे मरे ही जा रहे। वैसे भाई वो बंदे इधर तो नहीं आ रहे, बट फिर भी भाई मरे जा रहे। तो अभी जल्दी से इसको डिस्ट्रॉय करते हैं। ओके ओके अबे नहीं हुआ भैंस की भाई। ओके शूट नहीं कर रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे ज़्यादा कुछ, तो भाई फुर्सत से इधर से मार लेते हैं। ओके टेरेट तो गया अभी, और कुछ नहीं था इसके पास जो भाई मैंने देख लिया। और इसके पास एक टेरानाडोन है, और इसको बता देता हूँ भाई मैंने टेरेट डिस्ट्रॉय कर दिया है, क्योंकि इसको नहीं पता वो बंदे क्या कर रहे हैं मुझे नहीं पता। जो भी है इसको जल्दी से मार देते हैं। ओके वन नाइन्टी वन, वैसे इतना भी हाई लेवल का नहीं था। ओके इसमें कुछ भी नहीं है। ओके टेरेट में भाई एमओ भी नहीं था आई थिंक सो, मुझे ऐसा लगा अभी के लिए। इसको फिर से भाई बुला लेते हैं, क्योंकि भाई इसको नहीं पता कि टेरेट मैंने डिस्ट्रॉय कर दिया है। इसको फैब्रिकेटर को डिस्ट्रॉय करके देख लेते हैं इसमें से क्या मिलता है। ओके 300 भाई cementing pest टेन पोटेंट, ओ भाई काफ़ी बढ़िया चीज़ है भाई इसमें, भाई क्या ही बोलूँ। ओके इसको भी डिस्ट्रॉय करके देख लेते हैं। I think so cementing paste cementing paste कुछ मिल जाएगा इसमें से भाई फिर से।
अबे डिस्ट्रॉय हो जाना भाई, कितना टाइम लगेगा भाई। ओके एक में से तो भाई कुछ भी नहीं मिला। और दूसरे में भाई स्पार्क पाउडर है, स्पार्क पाउडर है भाई, फिर से स्पाइक पाउडर का को बोल रहा हूँ, मुझे नहीं पता। जो भी है अभी भाई सबको इधर डाल देते हैं। और हमारा बंदा आ गया है, मुझे लगा भाई एनिमी टीम का कुछ कोई तो आया था, बट कोई भी नहीं है बंदा उसका। आई थिंक सो ऑफलाइन हो गया। ओके इसमें कुछ नहीं था। आई थिंक सो स्मिथी में कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। ओ गलती से भाई उसको लग गया। आई थिंक सो भाई हालत पतली हो जाएगी इससे। अबे इसको ओके हेल्थ, अबे हेल्थ कम नहीं हो रहा है क्या रे भाई। ओके अभी हो रहा है फाइनली। ओके ओके कुछ ना कुछ तो मिलेगा इसमें से। अबे दो दो एसेंडेंट वाले वो है और वन थाउजेंड cementing pest और सेवन हंड्रेड भाई मेटल है। काफ़ी बढ़िया चीज़ मिल रही भाई एक रेट से, काफ़ी बढ़िया चीज़ है भाई। अभी इसको ट्रांसफ़र करने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है क्योंकि अभी हमने आर्जेंटेविस को टेम किया है, उसका भाई वेट काफ़ी ज़्यादा कैरी नहीं कर सकता, तो वो भी देखना पड़ेगा। और आई थिंक सो मेटल इसमें भी होगा क्योंकि जितनी इसने फोर्ज लगाई उतना भाई मेटल इसके फैब्रिकेटर और स्मिथी में भी नहीं था। तो अभी अभी इसके ओके भाई इसके पास रॉकेट लॉन्चर की एमो थी, मुझे नहीं पता था। ओके रो मेटल है भाई इसमें, सब में रो मेटल है क्या? मुझे नहीं लग रहा भाई सब में रो मेटल होगा क्योंकि भाई इसके पास भाई इतना ज़्यादा मेटल था ना, तो आई थिंक सो किसी ना किसी ने में तो भाई वो मेटल होगा, मेटल इंगट, क्योंकि सारा तो इसने भाई मेटल ऐसे ही नहीं रखा होगा, वरना भाई फार्म करके ऐसे डालने का क्या ही मतलब है। आई थिंक सो इसके पास ज़्यादा वुड नहीं होगा। ओके मैंने बोला ही था ना कि इसमें तो भाई मेटल होगा ही होगा, जो भाई इधर मिल गया है तो आई थिंक सो सब में होगा, जो बाकी की बचा है उसमें। ओके इसमें भी है जो भाई मैंने बोला था, तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। आई थिंक सो काफ़ी सारा भाई मेटल हमें मिल सकता है इसमें से। बाकी की फोर्ज है उसको भी हम डिस्ट्रॉय कर देंगे क्योंकि भाई उसमें मेटल होगा ही होगा, मुझे पता है। भाई इसको ट्रांसफ़र करने में हालत पतली हो जाएगी। जो भी है भाई इधर ही अपना एपिसोड ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना।